हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Portland Pozzolana Cement के बारे में। Portland Pozzolana Cement के बारे में I S code number 1489 year 1991 में डिटेल में दिया गया है। उसको फॉलो करते हुए हम उसको समझ सकते हैं, उसके प्रॉपर्टीज़ को जान सकते हैं और उन प्रॉपर्टीज़ वाली पीपीसी को, यानी Portland Pozzolana Cement को हम कंस्ट्रक्शन में यूज़ कर सकते हैं। तो अगर हम देखें कि पोज़ोलाना सीमेंट की हिस्ट्री, अ, बहुत नई नहीं है, ये बहुत पुरानी है। बैक में जब अगर हम जाएँ तो जब रोमन टाइम्स था, जब रोमन का कंस्ट्रक्शन, अ, वर्क बहुत अच्छा माना जाता था, उस समय भी उन्होंने पोज़ोलाना सीमेंट का यूज़ किया था, पोज़ोलाना को ऐड किया था और सीमेंट की प्रॉपर्टीज़ को या लाइम की प्रॉपर्टीज़ को इम्प्रूव किया था। अब ये जो है, अ, जब बनाया जाता है तो उसमें क्या करते हैं कि जब आप क्लिंकर को पीस रहे हैं, ग्राइंडिंग कर रहे हैं ओपीसी के, अ, क्लिंकर को, सीमेंट क्लिंकर को, उसी समय उसमें 10 टू 35% ऑफ पोज़ोलानिक मटेरियल को ऐड कर दिया जाता है। अब पोज़ोलानिक मटेरियल क्या होता है ये जानना जरूरी है हमारे पास। तो ऐसा हर मटेरियल जिसमें एसेंशियली सिलिशियस और एल्यूमिनियस मटेरियल है वो कहलाता है पोज़ोलानिक मटेरियल, जिसकी आगे जाके सीमेंटिशियस खुद की प्रॉपर्टी तो नहीं होती, लेकिन वहाँ जब वो उस मिक्स में जाएगा तो वहाँ पर अगर कोई भी कैल्शियम हाइड्रोक्स प्रेजेंट, हाइड्रोक्साइड प्रेजेंट है तो उसके साथ वो वाटर के साथ मिलके रिएक्ट करेगा और वहाँ पर एक, अ, अ, सी एस एस जेल का फॉर्मेशन करेगा। तो ये इस केस में क्या होता है, क्या होता है कि ऑर्डिनरी, अ, पोर्टलैंड सीमेंट के भी जितना, अ, अ, प्रॉपर्टीज होते हैं उतनी ही प्रॉपर्टीज पोज़ोलानिक सीमेंट में भी हमें मिलते हैं, सेम सीमेंटिशियस प्रॉपर्टीज मिलती है, बट ये है कि उसका जो है रिएक्शन डायरेक्टली वाटर के साथ नहीं होता है, उसको फाइनली पाउडर के फॉर्म में रखा जाता है और फाइन पार्टिकल्स वाटर के साथ में जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से, अ, रिएक्ट करते हैं तो वो फर्दर सीमेंटिशियस मटेरियल की को जनरेट करते हैं। अब ये जो, अ, इनका मैन्युफैक्चरिंग होना पोज़ोलानिक मटेरियल का कौन सा यूज़ होना है, तो ये, अ, अपने पीपीसी के लिए जो सीमेंट में जो आप डालने वाले पोज़ोलानिक मटेरियल वो मेजरली जो यूज़ किए जाते हैं वो कैल्शियम क्ले यूज़ किया जाता है और फ्लाई ऐश यूज़ किया जाता है। तो फ्लाई ऐश जैसा आपको पता है कि it is a waste material of a thermal power plant. जब हम फ्यूल को पाउडर, कोल को पाउडर फॉर्म में यूज़ करते हैं तो हमें आउटपुट जो मिलता है फ्लाई ऐश मिलता है, जो कि हमारे को, अ, एक इन्वायरमेंटल कंसर्न है इसको वेस्ट को यूटिलाइज करने को, और उसको हम उसको यूज़ कर सकते हैं इसकी पोज़ोलानिक प्रॉपर्टी को और उसको सीमेंट के साथ मिक्स कर सकते हैं। तो जब आपको याद है जब हमने सीमेंट के हाइड्रेशन पढ़ा था उस ड्यूरेशन में हमने देखा था कि जब सीमेंट में प्रेजेंट क्लिंकर में प्रेजेंट जब हमारे पास कैल्शियम सिलिकेट्स होते हैं, चाहे वो डाई कैल्शियम सिलिकेट हो, चाहे वो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट हो, जब ये वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं तो इनका जो रिजल्टेंट होता है उसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। अब ये देखें तो ये एक ऐसा मटेरियल है जो कि स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी के टर्म्स में यूजलेस मटेरियल है, इसका कोई रोल प्ले नहीं होता है स्ट्रेंथ देने में या ड्यूरेबिलिटी देने में। लेकिन अगर सीमेंट में अगर पोजोलानिक मटेरियल मिला हो तो वो क्या करेगा, ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा और रिएक्ट करने के बाद आपको सी एस एच जेल बना देगा, जो सीमेंट को स्ट्रेंथ भी देता है और उसमें उसका वॉल्यूम को जो है डेंस बनाता है। तो ये जो है इसके रहने से जो कंक्रीट की प्रॉपर्टी है वो और इम्प्रूव हो जाती है। तो इसी इसी के लिए हम लोग हम लोग फ्लाई ऐश यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। तो अब ये है, देखा गया है कि क्योंकि ये लेटर एज में रिएक्ट कर रहा है और आपको अमाउंट ऑफ सीमेंट भी उस पर कम हो गया, तो उस केस में हम ये देखते हैं कि इसमें हीट ऑफ हाइड्रेशन जो है वो रिड्यूस हो जाता है। तो हीट ऑफ हाइड्रेशन रिड्यूस होना तो एक अच्छा है कि हमारे को ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन नहीं हुआ तो क्रैक्स नहीं पड़ेंगे। लेकिन एक, एक और प्रॉपर्टी जो है इसमें वो रहता है कि जो अग्रेसिव वाटर जहाँ पर है वहाँ पर अगर इस तरह का कंक्रीट है तो उसको वो थोड़ा सा कवर देता है, रेजिस्टेंस देता है कि अग्रेसिव वाटर से अगर ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट होगा वहाँ पर तो वो जल्दी ख़राब हो जाएगा, लेकिन अगर पीपीसी है तो वो उसको रेजिस्टेंस देगा, इतनी जल्दी ख़राब नहीं होने देगा। इसमें एक और इम्पोर्टेंट बात है कि अगर ओपीसी यूज़ किया है आपने और उसमें कैल्शियम हाइड्रोक्साइड फॉर्म हुआ, जैसे मान लीजिए अगर ऐसा ओपीसी को आपने यूज़ किया मान लीजिए स्ट्रक्चर्स में जो कि वाटर स्ट्रक्चर्स या हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर्स हैं, तो वहाँ पर आप देखेंगे कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की वहाँ से लीचिंग हो जाएगी। लीचिंग हो गया तो क्या हो जाएगा उस केस में वहाँ पर पोरोसिटी बढ़ जाएगी। तो जहाँ पर मैरीन और हाइड्रोलिक कंस्ट्रक्शन करना है, मास कंस्ट्रक्शन करना है, वहाँ पे ये पोजोलेनिक मटेरियल रहने से, पोजोलेनिक पोर्टलैंड सीमेंट रहने से इवन लेटर स्टेज में भी पोरोसिटी डिक्रीज होती जाती है और परमेबिलिटी भी डिक्रीज होती जाती है। तो ऐसी हर जगह पर जहाँ पर हम ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट यूज़ कर, करते हैं वहाँ पर हम Portland pozzolanic cement मतलब पीपीसी भी यूज़ कर सकते हैं। पर यह देखना है हमको कि यह एक डिफरेंस रहेगा कि अर्ली एज में वो स्ट्रेंथ को कंट्रीब्यूशन नहीं करता है, लेटर एज में बाद में जाके दोनों की ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की और ओपीसी की स्ट्रेंथ सेम हो जाती है। तो अब अगर हम देखें कि ये अगर आपको लेटर एज में भी स्ट्रेंथ चाहिए तो आपको एक कंडीशन मेंटेन करनी पड़ती है कि उसकी क्योरिंग लंबे टाइम तक करनी पड़ती है और moist condition sufficient period of time तक मेंटेन करना पड़ता है। तो जब इंडिया में नया नया पीपीसी का यूसेज की बात चली तो लोगों के दिमाग में बहुत सारे अप्रहेंशन थे, झिझक थी, रेजिस्टेंस थी कि क्या ये स्ट्रक्चरल वर्क्स के लिए सूटेबल है, इसको यूज़ कर ले, ऐसा ना हो कि हमारा स्ट्रक्चर बाद में परफॉर्म ना कर पाए, उसकी स्ट्रेंथ लो हो तो वो कोलैप्स हो जाए।
लेकिन ऐसा नहीं है, ये फियर बिल्कुल जस्टिफाइड नहीं था। देखा गया कि अगर आपने right type of pozzolanic material add किया है तो उससे सीमेंट की परफॉर्मेंस में कोई भी स्ट्रेंथ नहीं, स्ट्रेंथ परफॉर्मेंस में कोई भी अंतर नहीं पड़ेगा। तो ये जो चेंज होता है स्ट्रेंथ गेन का, ये केवल सेवन डेज तक इफेक्टिव होता है, उसके बाद उसकी जो स्ट्रेंथ है वो ऑलमोस्ट सिमिलर होने जाती है। लेकिन हाँ, अगर आपने इंफीरियर टाइप का पोजोलानिक मटेरियल देखा तो वहाँ पर फिर आपकी जो प्रोड्यूस होने वाला कंक्रीट है उसकी क्वालिटी पे ज़रूर संशय रहता है। तो इसलिए IS code ये सुनिश्चित करता है कि आपको किस तरह के फ्लाई ऐश यूज़ करना है ताकि, या किस तरह का पोजोलानिक मटेरियल यूज़ करना है ताकि आपका जो रिजल्टिंग कंक्रीट है वो खराब क्वालिटी का, डाउटफुल क्वालिटी का ना निकले। तो अगर देखें कि आ, हम कुछ अगर एडवांटेजेस देखें कि पीपीसी यूज़ करने के एडवांटेजेस क्या-क्या हैं, तो आप देखोगे कि अगर आपने optimum percentage of OPC, OPC को रिप्लेस किया है पीपीसी से, या ओपीसी में पीपीसी पोजोलानिक मटेरियल ऐड किया है, तो आपको और राइट क्वालिटी के फ्लाई ऐश यूज़ किया है तो जो पीपीसी मिलेगा वो आपको अच्छा मिलेगा। और ये जब मैं आगे बता रही हूँ वो एडवांटेजेस आपको मिलेंगे। क्योंकि पीपीसी में जैसे पहला एडवांटेज ये है कि हम पीपीसी बनाने के लिए सीमेंट क्लिंकर को रिप्लेस करते हैं पोजोलानिक मटेरियल से। चाहे आप थर्टी परसेंट ऐड करें, सिक्सटी परसेंट ऐड करें, सेवेंटी परसेंट ऐड करें, जो भी अमाउंट आप ऐड कर रहे हैं उतना ही आपका कॉस्टली सीमेंट क्लिंकर बच रहा है। इसलिए पीपीसी सीमेंट जो है वो इकोनॉमिकल है। दूसरा देखेंगे आपकी जो भी सॉल्यूबल हाइड्रोक्साइड है वो कन्वर्ट हो रहा है इनसॉल्यूबल सीमेंटिशियस प्रोडक्ट्स में, इसलिए परमिएबिलिटी कंक्रीट की जो है वो इम्प्रूव हो रही है। तो अब इस, इस ग्राफ को अगर हम देखें तो आप देखेंगे इस केस में कि जो, जो रिडक्शन ऑफ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है विद एज अगर आप देखोगे तो जो पीपीसी है उसमें काफ़ी सारा रिडक्शन हो जा रहा है और ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कंटेंट जो है वो कांस्टेंट बना हुआ है। तो अगर आप इसमें देखेंगे पीपीसी में तो एक समय तक तो वो राइज कर रहा है, then उसके बाद लेटर एज पर सेवन डेज के बाद जब वो रिएक्ट करना शुरू करता है वाटर के साथ और सी एस एच जेल बनाता है तो उसका कंटेंट कंटिन्यूसली रिड्यूस होता चला जाता है। तो अगर हम देखें ड्यूरेबिलिटी एस्पेक्ट जो है तो वो हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर और मैरीन स्ट्रक्चर्स में बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होता है, वहाँ पर ये कंक्रीट जो है पीपीसी से बना हुआ कंक्रीट जो है अच्छा परफॉर्म करता है। फिर <clears throat> ये जो पीपीसी है वो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को कंज्यूम करता है और प्रोड्यूस नहीं करता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, तो ये ओपीसी के कंपैरिजन में इसका परफॉर्मेंस बेटर होता है। अब इसका क्योंकि इसकी हीट ऑफ हाइड्रेशन, क्योंकि हमारा सीमेंट का कंटेंट कम हो जाता है तो हीट ऑफ हाइड्रेशन जो है वो रिड्यूस हो जाती है और स्लो रेट पे चलती है, तो एक्सेसिव हीट ऑफ हाइड्रेशन यहाँ पर नहीं रहता। तो।
अब क्योंकि पोर, अब क्योंकि वहाँ पे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होते जा रहा है, जो कि पेरिशेबल नहीं है, तो वहाँ पर आप देखोगे कि पोर साइज डिस्ट्रीब्यूशन जो है ऐसे कंक्रीट का चेंज हो जाता है, इम्प्रूव हो जाता है और इसके कारण वहाँ पर माइक्रो क्रैक्स जो है उनका डेवलपमेंट ट्रांजिशन जोन में नहीं होता है। और नेक्स्ट एडवांटेज है कि जब परमेबिलिटी रिड्यूस हो जाती है किसी कंक्रीट की तो वो ऑलराउंड एडवांटेजेस देना लगता है कंक्रीट हमें। जैसे अगर हमने फ्लाई ऐश यूज़ किया, उसमें फाइनर है और लोअर डेंसिटी का है, तो जो बल्क वॉल्यूम है वो 50 के जी पैक में जो ओपीसी से ज़्यादा रहेगा, इसलिए पीपीसी जो है वो ज़्यादा वॉल्यूम का मोर्टार या कंक्रीट देगा अदर देन ओपीसी, तो इससे आपको ज़्यादा वॉल्यूम का कंक्रीट भी मिलता है। अगर हम long strength, long term strength की बात करें तो बियॉन्ड कपल ऑफ मंथ्स जो है पीपीसी का स्ट्रेंथ जो है ओपीसी से हायर हो जाता है, सब्जेक्ट टू कंडीशन कि उसको पोजोलेनिक एक्शन कंटिन्यू करने के लिए आपने लंबे समय तक इनफ मॉइस्चर कंटेंट प्रोवाइड किया है। इन सब एडवांटेजेस को देखते हुए अगर हम देखें कि 1996 में अगर हमारे यहाँ जो प्रोडक्शन होता था सीमेंट में, उसमें 70% ओपीसी का प्रोडक्शन होता था और 20% जो है पीपीसी का प्रोडक्शन होता था और 10% सम अदर्स वर there. लेकिन जब समय बीतता गया और आप देखें नाइनटीन, अ, 2022 का अगर देखें कि सीमेंट प्रोडक्शन में केवल 27% amount of, uh, total production was for OPC और 65% cement production was for Portland pozzolanic cement. तो ये एक बहुत अच्छा चेंज आया जो कि सस्टेनेबल एनवायरनमेंट के लिए ज़रूरी भी है और सब जगह इसको यूज़ कर सकते हैं हम ओपीसी की जगह, स्पेशली एक कंडीशन को छोड़ के जहाँ पर स्ट्रक्चर को हाई अर्ली स्ट्रेंथ चाहिए वहाँ पर ये यूजेबल नहीं है। लेकिन अगर आपने मॉइस्चर कंटेंट किया है तो लॉन्गर टाइम में अच्छी क्यूरिंग के कारण इसकी स्ट्रेंथ ओपीसी से बेटर रहेगी। तो अब देखें कि इसका यूज़ कहाँ रहेगा, तो यूज़ हम कर सकते हैं, इसका यूज़ कर सकते हैं हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर्स में यूज़ कर सकते हैं, जहाँ मास कॉन्क्रीटिंग हो रही है, जैसे डैम जहाँ पर, या ब्रिज पायर्स बन रहे हैं या फिर फाउंडेशंस बड़ी-बड़ी बन रही है, वहाँ यूज़ कर सकते हैं, मैरीन स्ट्रक्चर्स में यूज़ कर सकते हैं, इसको हम सीवर्स और सीवेज डिस्पोजेबल वर्क्स में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ हम कॉम्प्रहेंसिवली बहुत एक्सटेंसिव यूज़ इसका हम कर सकते हैं। वो ऐसा नहीं है कि इसके डिसएडवांटेजेस नहीं है, इसके मेजर टू डिसएडवांटेजेस भी हैं जो इस तरह से हैं, क्योंकि इसका rate of development of strength initially slow होता है तो इसका जो सेटिंग टाइम जो हम कहेंगे जिसमें स्ट्रेंथ उसको मिल रहा है या उसको हार्डनिंग हो रहा है वो थोड़ा सा लॉन्गर होता है। अब ये कई बार हमारे लिए किसी किसी प्रोजेक्ट के लिए ये सूटेबल नहीं हो सकता है। दूसरा है क्योंकि इसमें अल्कलिनिटी का रिडक्शन हो जाता है तो जो स्टील आपने आरसीसी में यूज़ किया है उसके कोरोजन होने की संभावनाएँ बढ़ जाती है। लेकिन ये भी एक फैक्ट है कि जब इसकी परमेबिलिटी इंप्रूव होती है कंक्रीट, जैसे जैसे इसका conversion C S C S H gel में होता जाता है वैसे परमेबिलिटी रिड्यूस होती जाती है और इससे जो कोरोजन के लिए रेजिस्टेंस जो है कंक्रीट का बढ़ता जाता है। तो इनिशियल पीरियड में वो दिखाता है कोरोजन के लिए ससेप्टिबिलिटी, लेकिन लेटर स्टेज पे वो नहीं होता। तो इन्हीं सभी डिसएडवांटेज और एडवांटेजेस के लिए पीपीसी का यूज़ आजकल कंस्ट्रक्शन के फील्ड में बहुत ही इन्हांस हो गया है, बढ़ गया है। Thank you.